इस वीडियो में दोस्तों हम लोग बात करेंगे जो टीटेन का आज का तीसरा मैच होगा FBL वर्सस BCA के बीच इसके बारे में फर्स्ट वाल तो पहला मैच आपका कैसा जा रहा है कॉमेंट करके बताना चाहे आप विन कर रहे हो चाहे आप लोस कर रहे हो जो भी है बाकि अगर मैं अपनी बात करता हूँ मेरा इंवेस्टमेंट बहुत हाई लेवल पर है और मैं डारेक्ली शेयर करूँगा टेलिग्राम पर यहाँ पर जेस्ट मैं आपको एक कोंटेश दिखा रहा हूँ जो मेरी आभी मतलब पॉइंट की लीड चल रही है और यहाँ पर ड्रीम इल्योन पर आज मैं खेला हूँ क्योंकि मैंने आपको किलिर ली बोला था मेरा इंवेस्टमेंट हाई रहेगा बाकि देखते हैं जो भी रिजल्ट आएगा ठीक है सौ सो रुपे विन कर लिए आगली जब वीडियो आएगी उसमें भी इसी तरीके का गिवववे रहेगा और कंटिन्यू इस तरीके की गिवववे चल रहे है हमारे चैनल पर तो जिन्होंने सबस्क्राइब नहीं किया वो जरूर कर ले एंड सबसे इंपोर्टेंट काम टेलिग्राम से अगर आप नहीं जुड़े हो तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा जोइन कर लेना तो ओवराल में बात करता हूँ बी यार के टीम थोड़ी जादा श्ट्रोंग है ठीक है उसके बाद बी आरी की टीम है यह जहां पे मोहित नेगी आपनिंग करेंगे साथ अली जेन के साथ वन्ना होना हैंगे सनीज गोईल अब मुझे एक चीज बिल्कुल भी समझ में नही क्यों नहीं कर रहा है जबकि बहुत तगड़ा प्लेयर है बट बोलिंग नहीं कर रहा है इसलिए इनको जस्ट आइज नॉर्मल प्लेयर लेना क्योंकि कभी भी जब बोलिंग ये करेगा तो पॉइंट जरूर दे के जाएगा उसके अलावाद दोस्ति यहां से मोहन है जो कर रहा है लेकिन लास्ट पर नहीं किया था फिर विशाल पंजवानी है वालिद आहमद में बोलर ये इस्टीम का हिमांचु है हर्शा गोपी रेटी सोरभ कृष्णा रते उसके बाद गुरुप्री सिंग और आयूश पांडे ये इनकी प्रॉबेबल 11 है जो कि बैटिंग बोलिंगा ये रखेशा गोपी रेटी आपको ये प्लेस से एक निक को क्यों वाल जो बेटा अब के सकते हो अपने सद्बर इंस चिए सद्डाम GOEL करेंगे बोलिंग करेंगे consistent ये 97 के वर्ष चोईस होंगे के साथैतर निक क्रेगर के लिए का बीठ ऑर 20eld लिए तो मुझे नहीं लगता है इससे बैस कोई को बागी देखते हैं उसके बाद साहिल लाल जतिंदर वशिष्ट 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 वशिष्ष बहुत अच्छी बोलिंग की और मैं एक्सपेट कर रहा हूं कि वह इस मैच के अंदर भी बोलिंग करेगा मतलब ठीक है उसके बाद अभिलाशा है और जोडन भुयान है भुयान देखिए बोलिंग भी कर रहा है और फर्स में इनों ने टॉप अटर में बेटिंग भी की तो मैं आपको बोलूँगा कि यहीं इंपोर्टेंट रहेगा विकिट कीपर में फिर आता है मनिश्तिवारी डेथ में आता है तो यह वैसे ही इंपोर्टेंट बन जाएगा उसके बाद मोहित रहेजा मोहित रहेजा एक बहुत अच्छा बोलर है बहुत अच्छा बोलर है बट फिर भी मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि जील में आप ट्राइग कीजिए इम्रान बुखारी इम्रान बुखारी भी एक विकेट टेकर बोलर है चार मैच में से एक मैच को छोड़के बागी तीनों मैचेस में इन्होंने विकेट भी लिये इम्रान बुखारी निक क्रेगर के साथ आपनिंग जॉर्डन बुनियान सद्दाम किल के साथ डेथ में ठीक है उसके बाद बैंच के कुछ प्लेट से जो आप स्क्रीन पर देख सकते हो नाव गाइस डेमो टीम की बात करते हैं फाइनल तो जो भी होगी वो टेलिग्राम पर मिलेगी तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है जोइन कर देना और अगर यह फर्स्ट मेंच आपको लोस में जाता है ना तो मैं कोशिश करूँगा इस में हम इन्वेस्टमेंट को भड़ाएं ठीक है लेकिन पहले मत बना देना मैं आपको बिल्कुल बता दूँगा अगर लोस में जाते हैं तब वैसे तो मोस्टली नहीं जाने चाहिए बाकि देखते हैं क्या आया का रिजल्ट ठीक है चलिए मैं आपको डेमो टीम प्रोवाइट कर देता हूँ तो गाइस देखिए यह मेरा टीम प्रिव्यू है और मोस्ट परभली में इसी टीम के साथ जाओंगा क्याप्टन जो मेरा रहेगा वो निक क्रेगर है और वाइस क्याप्टन मेरा सद्दाम गिल है बाकि जो भी चेंजेस वगरा होंगे टीम के अंदर बोठे लेगराम पर मिली जाएंगे तो ठीक है यह डेमो टीम के साथ आप कॉंटेस्टों को जोइन कर सकते हो अदर गूड ऑप्शन में क्याप्टन सी में जह वशिष्ट और उसके अलावा मनीश्तिवारी क्योंकि मनीश्तिवारी देखिए मैनली तो डेथ में आता है और यही रीजन से मैंने इनको आपको मतलब वी सी के तोर पे लेने के लिए बोला है है ना बाकि स्वरी